नमस्कार आप देख़े मगुपा खबर, मैं हूँ आपके साथ काज़ृठाबूर. 12 फ़र्वरी को protest होना है उसके पहले जो विधायकों की जोड़ तोड़ चल वही है उसको लेकर Congress में बहुत ज़ाधा डर है आपको यह भी बता दे कि Congress के पास सर्फ और सर्फ 19 विधायक है और यही वज़ा है कि उस डर की वज़े से Congress ने अपने 19 में से 16 विधायकों को बैंगलोर भीज़ दिया है बैंगलोर के एक रिजोर्ट में रखा गया है यानि ना वो पटना में रहेंगे ना वो पिहार में रहेंगे ना वो टूटेंगे ना वो एंडिय में जाएंगे देखिए Congress का तरीका है यह और यह कब हुआता है अपसे पहले दिली में बैठाप हुई थी Congress आलकमान की बैठ जाए यानि बिहार से बाहर तो उनको बैंगलोर भीजिया गया है यानि एक तरीके सी जारखंड की रणनीती के हिसाफ से चल रहा है जारखंड में ठीक वैसे ही हुआ था और ठीक वैसे ही अब बिहार में चल रहा है तो सूरा विधायाक Congress ने अपने बिहार से बाहर भीजि पात की भनला Congress को लग गई इसी जी ही Congress से पहले से पता साफ कर लिया अपने अप सिर्फ पॉइंट लेकर चल रही है अपने विधायकों को बिहार से बाहर भेज लिया गया है अब वो तेजस्वी आदब की बात करेंगे जो कि Congress को बहुत जादा डर है लेकि डर बहुत जो पुलूँगा अफ लो टेस्ट के दिन ऐसा कॉमाल तेजस्वी करने वाले है क्या वो कुछ और विधायक अपने संपर्ख में ले आएंगे क्या वो ऐसी को तयारी कर रहे है कि जो नितिश कुमार का बहुत परिक्ष्ण है वो फेल हो जाएगा क्या कि किसी तरह की इस त मंत्रीपदों की मार करती उनका कहना है कि दो मंत्रीपद उनको मिलने चाहिए साथ ये भी कह दिया कि उनको महांगठ्वन्दन की तरफ से मुखे मंत्रीपद का आफ्म को यहां से अपना पत्ता साफ कर सकते हैं यानि इस सवे जो पीहार की स्थ вместе야 जो पीहार की प्रस्थंगिया बनी हुई है हर किसी को डर बना हुआ है कौन कहां चला जाए कौन सा विधाय कहां चला जाए कोई नहीं चानता हूं यहीं बजा है कि Congress को इतना जादा अपने विधाय को फ्लोर टेस्ट से पहले बिहार से बाहर भीज गया है अब उनकी लेंडिंग बिहार में फ्लोर टेस्ट के देखोंगे इस वीडियो को लेकर आपका क्या कहना है कॉमेंट करके बताईगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करेंगा शेयर करिएगा साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करेंगा